नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय पर बात करने वाले हैं। अगर हमें इस बारे में नहीं पता होगा तो हम बहुत कुछ खो सकते हैं। हर इंसान के जीवन में ये घटित होता है, लेकिन आप इस बात से अनजान हैं कि इसका रिज़ल्ट क्या होगा। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपका खुद का मकान है तो आपको क्या सहना पड़ सकता है। अगर आपके लिए शनि सही दृष्टि नहीं डाल रहे हैं तो आपके जीवन में कठिनाइयाँ आ सकती हैं। तो आपको उसका क्या-क्या उपाय करना चाहिए और किस उम्र में आपको अपने मकान को बनाना चाहिए, सारी बातों के बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। आप इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, आपको बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना मिलने वाली है। दोस्तों, हमारे लगन चार्ट में लगन कुंडली में बारह भाव होते हैं। शनि के अलग-अलग भाव में बैठने से हमें मकान बनाने का अलग-अलग रिजल्ट मिलता है। मैं आपको बताऊंगी कि आपको मकान बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, और अगर बनाना चाहिए तो किस उम्र में बनाना चाहिए ताकि आपको शनि के अच्छे रिजल्ट मिल सकें, आप शनि की बुरी दृष्टि से बच सको। दोस्तों, इस टॉपिक के मैंने अलग-अलग वीडियो बनाए हैं, बारह भाव की अलग-अलग वीडियो है। आपको शनिदेव आपकी कुंडली के जिस भाव में बैठे हैं आप उस भाव को लेकर वीडियो को देख सकते हैं, आपको रिजल्ट अवश्य मिलेगा। दोस्तों, हर व्यक्ति के लिए रोटी कपड़े के जुगाड़ होने के बाद मुख्य वजह सिर्फ मकान की रह जाती है। रोटी से पेट भर जाएगा, कपड़े से तन ढक जाएगा, लेकिन सुरक्षित जीवन जीने के लिए हर छोटे या बड़े मकान की आवश्यकता प्रत्येक व्यक्ति को होती है और मकान बनाना आसान नहीं होता। बहुत से व्यक्ति धन का आभास होने के कारण मकान नहीं बना पाते हैं, लेकिन कुछ व्यक्ति जोड़कर या फिर पैतृक संपत्ति से मकान जरूर बनवा लेते हैं। दोस्तों, आपके मकान का संबंध आपकी कुंडली में बैठा शनि निर्धारित करता है। शुभ और अशुभ रिजल्ट भी उसी के अकॉर्डिंग मिलते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर शनि आपके सप्तम भाव में हो यानी कि सातवें भाव में हो तो आप बने बनाए मकान प्राप्त करते हो। आप कभी भी मकान बनवा सकते हो, आपके लिए शुभ रिजल्ट आते हैं। दोस्तों, साथ ही साथ आपको अपने पूर्वजों की प्रसन्नता के लिए अपने पैतृक मकान को कभी भी नहीं बेचना चाहिए। और अगर मकान बेचना बहुत ही ज़रूरी हो, मजबूरी हो, तो आपको उसकी चौखट को हमेशा संभाल कर रखना चाहिए। और अगर अन्य लोगों का उसमें हिस्सा हो तो हो सके तो आपको उस मकान को खरीद लेना चाहिए। आपके जीवन में खुशियाँ बनी रहेंगी, आपके पूर्वजों का आपको सपोर्ट मिलेगा, आशीर्वाद मिलेगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।